हेलो प्यारे students, my name is saifulnisbah, welcome to my Earth Study channel. आज हम पढ़ने वाले हैं class 8 का chapter नंबर 5, जिसका नाम है the summit within, written by H P S Ahluwalia. अब समिट का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले हम ये जानते हैं। समिट का मीनिंग होता है हाईएस्ट पॉइंट किसी भी ऑब्जेक्ट का। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये है माउंटेन, ओके, और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट होगा उसको हम कहेंगे समिट। और ऐसे ही हमारे अंदर भी एक, अंदर भी एक समिट होती है, ठीक है, जिसको हमें अचीव करना होता है, ओके। हमारे अंदर भी एक हाईएस्ट पॉइंट होता है जिसे हमें अचीव करना होता है। इसी के बारे में हमें आहलूवालिया जी आगे बताएंगे, ओके। और वो इस स्टोरी में हम पूरा क्या पढ़ेंगे, एच पी एस आहलूवालिया के एक्सपीरियंसेस पढ़ेंगे, जब वो कहाँ पर गए थे माउंटेन एवरेस्ट पर, जब उन्होंने क्लाइंब किया तो उनके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे, क्या-क्या उनके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे थे, अ, उसको करने के बाद, क्लाइंब को करने के बाद, क्लाइंबिंग को करने के बाद, माउंट एवरेस्ट को चढ़ने के बाद, जो कि बहुत मुश्किल टास्क है और उन्होंने कंप्लीट किया, तो कैसा रहा, कैसे उनको एक्सपीरियंसेस, अ, आए, तो ठीक है, सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं इस chapter में। और ये भी जानेंगे लास्ट में कि समिट विदिन का क्या मीनिंग है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका chapter बिफोर you read. ये आपका जो chapter है इसको मैं आपको फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट में कन्वर्ट करूंगी ताकि आप लोगों को बहुत ही डिटेल में और अच्छे से समझ आए, okay. Uh, Major H P S Ahluwalia was a member of the first successful Indian expedition to Mount Everest in 1965. अब एक्सपीडिशन यानी a long journey for a special purpose, special purpose के लिए एक लॉन्ग जर्नी। तो ये लॉन्ग जर्नी किसके लिए थी? माउंट एवरेस्ट के लिए एक ग्रुप बनाया गया था, जिस ग्रुप में, अ, एच पी एस आहलूवालिया भी शामिल थे, ठीक है, 1965 में। How did he feel when he stood on the highest point in the world? अब आपको पता है कि माउंट एवरेस्ट क्या होता है, सबसे हाईएस्ट माउंटेन है, ठीक है। अब क्या है कि कैसा उन्हें फील हुआ जब वो उस हाईएस्ट पॉइंट पर पहुँचे, तो उन्हें, अ, कैसा फील हो रहा था। Let us hear his story in his words, climbing the summit and then the more difficult task of climbing the summit within. और हम इन्हीं की लिखी हुई, इन्हीं के वर्ड्स में स्टोरी पढ़ेंगे कि, उम, किस तरीके से वो समिट पर पहुँचे और उसके क्या क्या एक्सपीरियंसेस, अ, रहे उनके। और ये भी पढ़ेंगे कि जो सबसे मोर डिफ़िकल्ट टास्क है, अ, चढ़ाई का, वो है खुद ही के अंदर चढ़ना, मतलब खुद ही के अंदर खुद को, खुद का ही समिट अचीव करना, हाईएस्ट पॉइंट अचीव करना, ठीक है। अ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका chapter. Of all the emotions which surged through me as I stood on the summit of Everest, looking over miles of parano-, panorama below, below us, the dominant one I think was humility.
सर्ज्ड यानी अरोज या अराइज होना सडनली एंड इंटेंसली। तो ये जो इनकी इमोशंस थे जब वो, अ, माउंट एवरेस्ट पर पहुँचे, उसके हाईएस्ट पॉइंट पर पहुँचे, तो उन्हें बहुत ज़्यादा इमोशंस आ रहे थे, यानी बहुत सारे उनको इमोशंस आ रहे थे, जैसे कि फीलिंग्स आती हैं तो सारी बहुत सारी फीलिंग्स उनको आ रही थी जब वो वहाँ पर पहुँचे। और उनको कैसा व्यू दिखाई दे रहा था, वहाँ से एक पैनोरामिक व्यू उनको दिखाई दे रहा था, बहुत वाइड, बहुत बड़ा व्यू उनको वहाँ से दिखाई दे रहा था, सब कुछ, अ, वहाँ उन्हें इस तरीके का व्यू पूरा दिखाई दे रहा था। और, अ, और जो सबसे ज़्यादा डोमिनेंट उनको फीलिंग आ रही थी वो क्या थी, ह्यूमिलिटी की, ह्यूमिलिटी की। ओके, अब वो ह्यूमिलिटी की उनको फीलिंग क्यों आ रही थी, हम्बलनेस की फीलिंग उन्हें क्यों आ रही थी, वो हम आगे पढ़ेंगे। The physical in me seem to say thank God it's all over. अब वो क्योंकि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना इतना ईजी नहीं होता है, वो बहुत ज़्यादा थक गए थे, तो उनकी जो फिजिकल स्ट्रेंथ थी वो तो यही कह रही थी कि thank God वो पहुंच गए और ये अब उन्हें, अब ये ख़त्म हुआ, चढ़ाई करना ख़त्म हुआ। However, instead of being jubilant, there was a tinge of sadness. अब जब वो खुश तो थे बहुत अपनी सक्सेस की वजह से, लेकिन कहीं ना कहीं वो थोड़े से सैड भी थे। वो क्यों? Was it because I had already done the ultimate in climbing and there would be nothing higher to climb and all roads hereafter would down would lead down. यानी वो इसलिए परेशान थे क्योंकि, अ, अ, वो इसीलिए थोड़े से दुखी थी, कह सकते हैं, क्योंकि, अ, वो क्लाइंब कर चुके थे सबसे हाईएस्ट पॉइंट पर, वर्ल्ड के सबसे हाईएस्ट पॉइंट पर क्लाइंब कर चुके थे और अब उससे ज़्यादा हाई, हायर कुछ रहा ही नहीं था। तो इसीलिए अब जितने भी बाकी रोड्स उन्हें छोटे दिखाई देंगे, सब कुछ डाउन दिखाई देगा, इसकी वजह से वो थोड़े से परेशान थे। By climbing the summit of Everest, you are overwhelmed by a deep sense of joy and thankfulness. अब उन्हें एक, अ, ओवरवेल्म्ड, अ, उन्हें एक स्ट्रॉन्ग इमोशंस आ रहे थे जब वो एवरेस्ट पर पहुँचे, माउंट एवरेस्ट पर पहुँचे हाईएस्ट पॉइंट पर, तो वो बहुत ज़्यादा खुश भी थे और थैंकफुलनेस भी थे। It is a joy which last a lifetime. और ये जो खुशी थी ये लाइफ टाइम की रहने वाली थी, यानी हमेशा रहने वाली थी। The experience changes you completely. और ये जो एक्सपीरियंस होते हैं माउंट एवरेस्ट चढ़ने के, तो ये आपको पूरी तरीके से बदल देते हैं। यहाँ पर एच पी एस आहलूवालिया बोल रहे हैं कि, अ, जब आप माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई को चढ़ते हैं और वहाँ पर पहुँच जाते हैं तो ये चीज़ आपको पूरी तरीके से बदल देती है। The man who has been the, been to the mountains is never the same again. यानी जो भी आदमी माउंटेन क्लाइंब करता है वो पहले जैसे पहले वो था वो पहले की तरह सेम नहीं रहता है। ऐसा क्यों वो बोल रहे हैं? As I look back at life after climbing Everest, I cannot help remarking about the other summit, the summit of the mind, no less formidable and no easier to climb. Formidable डरावना, ओके, तो वो बोल रहे हैं कि जै-, जब आप क्लाइंबिंग के बाद, क्लाइंबिंग आपने कर ली तो उसके बाद आप ल-, जब लाइफ को देखते हो तो आपको एक बात और पता चलती है कि एक और समिट है। वो क्या है? हमारे माइंड के अंदर एक समिट होती है, ठीक है। हमारे माइंड के अंदर भी एक हाईएस्ट पॉइंट होता है जो कि इतना ही डरावना होता है जितना कि माउंट एवरेस्ट चढ़ना होता है। और ये कोई आसान चीज़ नहीं है, ये कोई आसान, इसको चढ़ना भी आसान नहीं है, माइंड की समिट को अचीव करना भी आसान नहीं है, वो बोल रहे हैं H P S Ahluwalia.
Even when getting down from the summit once the physical exhaustion had gone. अब एग्जॉशन यानी फटीग, टायर्डनेस, थकावट। तो वो बोल रहे हैं जब मैं समिट से नीचे आ रहा था, धीरे धीरे जब वो समिट से नीचे आ रहे थे तो वो उनकी जो फिजिकल एग्जॉशन यानी जो एक थकावट थी वो धीरे धीरे जा रही थी, यानी वो, अ, जो जितना थक रहे थे वो अब इतना नहीं थक रहे थे। I began asking myself the question why I had climbed Everest. अब वो अपने आप से सवाल करते हैं कि जब वो वापस आ रहे क्लाइंब करके कि मैं क्लाइंब एवरेस्ट को मैंने क्लाइंब किया ही क्यों था। ये क्वेश्चन उनके दिमाग में अराइज होता है। Why did the, uh, why did the act of reaching the summit have such a hold on my imagination? कि क्यों ये चीज़ बार-बार मेरे दिमाग में रन करती रहती थी कि मुझे, अ, माउंट एवरेस्ट क्लाइंब करना है, मुझे चढ़ना है, तो क्यों चीज़, ये चीज़ मेरे दिमाग में हमेशा घूमती रहती थी। It was already a thing of the past, ये तो ऑलरेडी एक पास्ट का हिस्सा बन चुकी है। समथिंग डन येस्टरडे, जो कि को-, कोई चीज़ येस्टरडे हो गई, मतलब बीत गई, कल की बात हो गई है। With every passing day it would become more remote, यानी जैसे जैसे दिन, दिन बीतता जाएगा ये और दूर होता जाएगा, यानी रिमोट ये और दूर होता जाएगा ये, ये चीज़। And then what would remain, और फिर उसके बाद क्या बचेगा। What would my memories fade slowly away, क्या मेरी मेमोरी जो हैं जितनी भी, अ, अ, एवरेस्ट, माउंटेन एवरेस्ट से जुड़ी हुई हैं, क्लाइंबिंग से जुड़ी हुई हैं, क्या वो सारी फेड होती जाएँगी, धीरे धीरे गायब होती जाएँगी ये मेरी memories. All these thoughts led me to question myself as to why people climb mountains. ये सारे ही उनके दिमाग में जितने भी, अ, क्वेश्चन आ रहे थे, अराइज हो रहे थे उनके, अ, मा-, माइंड में, तो इसकी वजह से क्या है वो अपने आप से एक, एक क्वेश्चन करते हैं कि फिर लोग क्यों माउंटेन क्लाइंब करते हैं, क्यों लोग फिर चढ़ाई करते हैं, क्यों इतनी मेहनत करते हैं लोग कि माउंटेन क्लाइंब करते हैं। It is not easy to answer the question, इस क्वेश्चन का आंसर करना इतना ईजी नहीं है। The simplest answer would be as others have said, because it is there, it presents great difficulties. यानी, अ, अगर इसका इजी आंसर हमें देना हो तो जो बाकी लोग देते हैं तो लोग कहेंगे कि क्योंकि वो है, क्योंकि वो प्रेजेंट है माउंट एवरेस्ट, इसीलिए लोग उस पर चढ़ते हैं। और ऐसे तो नहीं है नहीं कि वो बहुत ईजी है उस पर चढ़ना, वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज उसको लगती हैं उसको चढ़ने में, क्लाइंब करने में, कितना डिफ़िकल्ट टास्क होता है, लेकिन फिर भी लोग चढ़ते हैं उस पर। Man takes delight in overcoming obstacles, obstacles यानी डिफ़िकल्टीज। तो मैन यानी जो आदमी होता है ना, उनको तभी मज़ा आता है जब वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ को पार करके कोई चीज़ हासिल करते हैं, उनको तभी मज़ा आता है एक इंसान को। The obstacles in climbing a mountain are physical. और ये जो, अ, अब यहाँ पर एक बात बताई गई थी कि आदमी जो होता है ना वो, अ, क्या होता है, जब डिफ़िकल्टीज़ फेस करता है और जब उसे कोई चीज़ मिलती है ना तब वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। ये आदमी की आदत होती है कि मुश्किल चीज़, जब वो मुश्किल से किसी चीज़ को हास-, हासिल करता है तो उसको ज़्यादा खुशी होती है। The obstacles, uh, in climbing a mountain are physical, और ये जो डिफ़िकल्टीज है क्लाइंबिंग माउंटेन क्लाइंब करने की, ये फि-, ज़्यादा फिजिकल होती है, यानी फिजिकल स्ट्रेंथ हमारी ज़्यादा लगती है। A climbing to a summit means endurance, persistence and will power. The demonstration of these qua-, physical qualities is no doubt exhilarating as it was for me also.
अब वो बता रहे हैं कि अगर किसी को क्लाइंब करना है, जो भी, अ, समिट पर पहुंचना चाहता है माउंटेन की, तो उसके अंदर क्या होना चाहिए? Endure-, endurance, persistence and will power. एक तो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए उसके अंदर, इतनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, क्योंकि इंसान की फिजिकल स्ट्रेंथ अच्छी नहीं होगी तो वो कैसे चढ़ सकता है, और कंसिस्टेंसी होनी चाहिए और उसके अंदर विल पावर करने की इच्छा होनी चाहिए, तभी वो ये चीज़ कर सकता है। ये तीनों चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए। एंड ये ज-, जिसके पास भी ये क्वालिटीज़ होती हैं, ये क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, तो ये क्या होता है, ये, ये चीज़ इंसान को बहुत एक्साइटेड बना देता है। ये क्वालिटीज़ जिसके भी अंदर होती हैं उ-, उसमें क्या होता है, ये चीज़ बहुत ही, अ, एक्साइटेड होती हैं, ठीक है, एक्सिलरेटिंग यानी वेरी एक्साइटिंग। तो ये चीज़ें हमारे, अ, पोइट, अ, ऑथर के लिए भी, एच पी एस आहलूवालिया के लिए भी इतनी ही एक्साइटेड थी। I have, I have a more personal answer to the question from my childhood I have been attracted by mountains. अब वो बोलते हैं कि चलो, हम्म, ये सारी बातें तो हो गई कि मतलब क्यों लोग क्यों माउंटेन्स चढ़ते हैं, अ, मतलब वो, अ, सवाल कर रहे हैं अपने आप से कि ये, ये चीज़ें होनी चाहिए, अ, क्लाइंबिंग करने के लिए। अब वो बोलते हैं कि मेरे पास एक पर्सनल, अ, आंसर है इस क्वेश्चन का कि मैंने क्यों क्लाइंब करना चाहा, कि मैंने क्यों माउंटेन को क्लाइंब करना चाहा। मेरे पास एक पर्सनल आंसर है इसका, वो क्या, from my childhood I have been attracted by mountains, कि मैं बचपन से ही माउंटेन्स से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड होता था, यानी बचपन से ही उन्हें माउंटेन्स बहुत पसंद थे। I had been miserable lost when away from mountains. अब वो बोलते हैं कि जब मैं माउंटेन्स से दूर रहता था, मैं माउंटेन्स वाले इलाके में नहीं रहता था, पहाड़ वाले इलाके में नहीं रहता था, तो मैं अपने आप को बहुत दुखी फील करता था, अकेला फील करता था बहुत ज़्यादा। इन द प्लेन्स, जब वो प्लेन्स में होते थे, प्लेन एरिया में जब वो होते थे। Mountains are nature at its best. वो बोलते हैं कि माउंटेन्स जो है ना वो नेचर का बेस्ट, नेचर की बेस्ट चीज़ है, सबसे बेस्ट चीज़ है। देयर ब्यूटी एंड मेजेस्टी, उसकी जो ब्यूटी होती है, उसकी जो मेजेस्टी यानी जो उसकी पावर होती है, एक, एक किंग की तरह वो पोज होता है उसका, majesty pose a great challenge वो, और ऐसा लगता है जैसे वो चैलेंज दे रहे हों ऑथर को कि आओ हम पर चढ़ो, और मतलब एक तरह से चैलेंज देते हैं वो। And like many I believe that mountains are a means of commune, communion with God. और, अ, पोइट जो हैं, जो सॉरी ऑथर जो हैं हमारे एच पी एस आहलूवालिया, वो बोलते हैं कि बहुत सारे लोग मानते हैं और मैं भी इस चीज़ को मानता हूँ कि जो माउंटेन्स होते हैं, जो माउंटेन्स होते हैं वो गॉड से अच्छी तरीके से कम्युनिकेट कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि वो बहुत ऊंचाई पर होते हैं और गॉड से वो अच्छी तरीके से, अ, आसमान में, स्काई में बहुत ज़्यादा, अ, बहुत अच्छे से गॉड से कम्युनिकेशन कर पाते हैं, बातचीत कर पाते हैं। तो ये वो कहते हैं। Once having granted this, the question remains why Everest. अब एक क्वेश्चन और अराइज होता है, एक बड़ा क्वेश्चन एक और अराइज होता है कि जो हमारे एच पी एस आहलूवालिया हैं उन्होंने एवरेस्ट को ही क्यों चढ़ना चाहा, वो एवरेस्ट ही क्यों चढ़े? Because it is the highest. अब वो बोलते हैं क्योंकि वो सबसे हाईएस्ट है, द माइटीएस्ट है, and, and has defied many previous attempts, यानी बहुत लोग उस पर जो है चढ़कर हार मान गए थे, यानी बहुत लोग गए वहाँ पर चढ़ने के लिए एवरेस्ट, लेकिन वापस हार मान के वापस आ गए वो। इसीलिए इनके लिए बहुत चैलेंजिंग टास्क था ये ऑथर के लिए, तो इसीलिए वो इस पर चढ़ना चाहते थे। It takes the last ounce of one's energy. वो बोलते हैं कि अपनी लास्ट एनर्जी भी, जो इतनी छोटी सी आउंस भी बचा होता है ना, छोटी सी अमाउंट भी बचा होता है एनर्जी का, वो भी इसमें लगा देना पड़ता है माउंट को, माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करने के लिए। It is a brutal struggle with rock and ice. अब वो बोलते हैं कि बहुत हार्श स्ट्रगल है रॉक और पत्थरों और बर्फ़ के साथ, क्योंकि पहाड़ों पर क्या होता है, माउंटेन्स पर पत्थर होते हैं, आइस होती है बहुत ज़्यादा, तो इन दोनों के साथ हमें स्ट्रगल करना पड़ता है, इन दोनों ही चीज़ के साथ हमें स्ट्रगल करके वहाँ पर तक चढ़ना पड़ता है हाईएस्ट पॉइंट तक। Once taken up it can not be given up half way even when one's life is at stake, is at stake, यानी खतरे में भी हो, अग-, अगर कोई वापस जाना भी चाहता हो, आधे रास्ते से भी लौटना चाहता हो कि नहीं मुझे नहीं करना, बहुत मुश्किल है ये, तो कोई नहीं ऐसा कर सकता, क्योंकि चाहे उसकी लाइफ ही क्यों ना खतरे में हो। क्यों ऐसा नहीं कर सकता, क्यों वो आधे रास्ते तक छोड़ के नहीं जा सकता? क्योंकि the passage back is as difficult as the passage onwards, कि रा-, जितना रास्ता उसे, अ, वापस जाने में लगेगा कि उत-, उतना ख़तरा उसको वा-, वापस आने में लगेगा, इससे अच्छा है कि वो वापस थोड़ा सा और चढ़ ले, ठीक है। And then when the summit is climbed there is the exhilaration, the joy of having done something, the sense of a battle fought and won, there is a feeling of victory and of happiness. अब वो बोलते हैं कि जब कोई क्लाइंब कर लेता है माउंट एवरेस्ट को और उसकी समिट तक पहुंच जाता है तो ये बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट से भरा भरा होता है और जॉय, बहुत ज़्यादा खुशी होती है और कुछ करने की खुशी होती है कि कुछ हमने लाइफ में किया और ऐसा लगता है जैसे हमने कोई लड़ाई, कोई युद्ध लड़ा हो और हम जीत गए हों और एक विक्ट्री वाली फीलिंग हमें आती है और बहुत ही खुश हम होते हैं, एक हैप्पीनेस हमारे अंदर होती है। तो ये सारी ही फीलिंग्स होती हैं जब हम एक समिट पर पहुँचते हैं। तो Glimpsing a peak in the distance, I get transported to another world. I experience a change within myself. अब वो बोलते हैं कि जो डिस्टेंस, यानी वो माउंटेन पर खड़े हैं, ठीक है, एवरेस्ट, माउंटेन एवरेस्ट पर वो खड़े हैं, तो सारे जो जितने भी आसपास वहाँ पर माउंटेन्स हैं तो वो उनको, उनको सारी झलक दिखाई दे रही है, सारे पा-, वहाँ पर माउंटेन्स दिखाई दे रहे हैं डिस्टेंस से उनको। आ, और वो जब वहाँ पर खड़े हैं तो वो एक अलग ही दुनिया में पहुँच गए हैं, ऐसा लग रहा है उन्हें कि वो अलग ही दुनिया में पहुँच गए हैं वहाँ पर जाकर, और उन्हें अपने अंदर कुछ चेंज महसूस होता है। वो क्या चेंज महसूस होता है? Which can only be called mystical. उन्हें अपने आप में ऐसा लगता है कि वो स्पिरिचुअल हो गए हों, धार्मिक। जैसे मान लीजिए हम प्रे करते हैं गॉड से, और जब हम प्रे करने बैठते हैं तो हम कैसा लगता है हमें कि हमें कितनी शांति मिले, हम किसी अलग दुनिया में पहुंच गए, तो वैसा ही उन्हें वहाँ पर पहुंचकर लग रहा था। By its beauty, aloofness, might, ruggedness and the difficulties encountered on the way.
अब वो बोलते हैं रगडनेस यानी बिग एंड स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो वो बोलते हैं कि जो पहाड़ों की ब्यूटी है, अलूफनेस यानी डिस्टेंट, जो इतने इतने दूर दूर बड़े बड़े पहाड़ हैं, माइट हैं उन, ये पावरफुल पहाड़ और बिग बिग एंड स्ट्रॉन्ग, और ये जो डिफ़िकल्टीज़ हैं इनकाउंटेड ऑन द वे, रास्ते में पड़ती हुई जो रास्ते में इतनी डिफ़िकल्टीज़ हैं, the peak draws me to it as Everest did. और ये जो इसीलिए ये सारी चीज़ों की वजह से मैं एवरेस्ट चढ़ा, ठीक है, इन सारी ही चीज़ों की वजह से वो एवरेस्ट चढ़ना चाहते थे। It is a it is a challenge that is difficult to resist. और इसीलिए इस इतनी सारी खूबियों की वजह से वो इन डिफ़िकल्टीज़ को ना देखते हुए वो रेसिस्ट यानी मना ही नहीं कर सकते, और वो इनको इसको चैलेंज देते हैं माउंटेन को कि हाँ मैं तुम्हारे ऊपर ज़रूर चढ़ूँगा, ज़रूर क्लाइंब करूँगा, क्योंकि वो मना ही नहीं कर सकते इन सारी चीज़ों को देखते हुए। तो बच्चों ये था आपका first part. Okay, second part में हम इसको आपकी स्टोरी को कंप्लीट, पूरा कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और वर्ड मीनिंग की वीडियो मैं पूरी अलग से बनाऊंगी ताकि आप लोगों को पूरे बुक के वर्ड मीनिंग अच्छे से समझ आ जाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.